दोस्तों, JK ITI Mantra YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम फ़र्स्ट ईयर के Electrician Theory के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर उपस्थित हुए हैं। CBT exams के लिए Theory के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट की है। ये आपका मॉडल नंबर वन रहेगा। तो Electrician Theory का मॉडल नंबर वन यही रहेगा। और इस वीडियो में आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में पूछे गए क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के हमारे इम्पोर्टेंट रहने वाले क्वेश्चंस की। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इसी प्रकार की वीडियो जहां मिलती रहती है। तो चलिए बात कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, what is the smothering in extinguishing of fire. अग्नि का शमन में स्मूथरिंग क्या है? तो अग्नि के शमन में स्मूथरिंग क्या है? ऑप्शन ए दे रखा है अग्नि में ईंधन मिलाना, अग्नि से अग्नि से ईंधन अलग करना, जल का उपयोग करके टेम्परेचर को कम करना, या फिर अग्नि को ऑक्सीकरण की आपूर्ति से अलग करना। तो ये लास्ट ईयर के क्वेश्चन में पूछा था क्वेश्चन, अग्नि को ऑक्सीजन की आपूर्ति से अलग करना, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। स्मूथरिंग होती है ऑक्सीजन की आपूर्ति से अलग करना। अग्नि और ऑक्सीजन की आपूर्ति को अलग करने से स्मूथरिंग विधि से अग्नि का शमन होता है। एक होती है कूलिंग मेथड। तो कूलिंग से होता है कि उसमें पानी का उपयोग करके आग को बुझाना कूलिंग मेथड होता है, और स्मूथनिंग ऑक्सीजन की आपूर्ति अलग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of B I S. तो ये क्वेश्चन आ सकता है, बी आई एस की फुल फॉर्म क्या है? तो ऑप्शन ए है board of Indian standard, bureau of Indian standard, board of international standard और ब्यूरो ऑफ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड। तो bureau of Indian standard B I S की फुल फॉर्म होती है। बी आई एस का पूरा नाम या पूर्ण रूप विस्तार कुछ भी पूछा जा सकता है, bureau of Indian standard, option B यहाँ सही आंसर है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, what is the use of this tool. तो इस जो आपको औजार दे रखा है इसका उपयोग क्या है ये पूछा है, इसका क्या कार्य है, क्या उपयोग है। तो ये जो आपको दे रखा है इसका नाम है पिंसर।
तो पिंसर का हमें उपयोग पूछा है, कौन क्या उपयोग होता है पिंसर का? तो ऑप्शन है गर्म पदार्थों को पकड़ना, तारों को काटना और मोड़ना, लकड़ी से कीले निकालना, बोल्ट और नट को ढीला करना या फिर कसना। तो ऑप्शन इसका सी सही आंसर है, लकड़ी से कीले निकालने के लिए पिंसर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। सीट मेटल में सामान्य उपयोग हेतु किस प्रकार के स्ट्रेक या स्टेक का प्रयोग किया जाता है? तो कौन से प्रकार के स्टेक का यूज किया जाता है सीट मेटल में सामान्य उपयोग के लिए, यानी कि जनरल पर्पज के लिए किस स्टेक का यूज किया जाता है? स्क्वायर स्टेक यानी कि वर्गाकार stake, hatchet stake, blow horn stake या फिर बेवल एज वर्गाकार स्टेक। तो ऑप्शन ए सही आंसर है, वर्गाकार स्टेक का यूज किया जाता है जनरल पर्पज के लिए। सीट मेटल, मेटल में जनरल पर्पज के लिए वर्गाकार स्टेक का यूज किया जाता है। What is the use of mortise छेनी? तो या मोर्टाइज छेनी का या फिर इसका चीजल का क्या उपयोग है, क्वेश्चन पूछा है। लकड़ी में सामान्य छेनीकरण करना, लकड़ी में आयताकार छेद करना, लकड़ी को छीलना एवं फिनिश करना, लकड़ी में हल्का छेनीकरण तथा तेज किनारों की सफाई करना। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, लकड़ी में आयताकार छेद करना, ये होता है मोर्टाइज चीजल का कार्य या फिर उसका उपयोग। What is the possible range to measure the size of the wire in a standard wire gauge, यानी कि S W G, S W G standard wire gauge से तार का आकार मापने की परास क्या है या फिर पॉसिबल रेंज क्या है, तो इसकी रेंज पूछी है। तो एस डब्ल्यू जी की फुल फॉर्म भी पूछ सकता है, standard wire gauge, standard wire gauge S W G होता है और इसकी परास होती है जीरो से छत्तीस। तो ऑप्शन डी सही आंसर है, right answer option D. Next question की बात करेंगे। How many electrons are there in the third shell of the copper atom? तो तांबे के परमाणु के तीसरे कक्ष में या फिर ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो तांबे के यानी कि कॉपर की बात की जा, जा रही है तो उसमें 18 यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, 18 इलेक्ट्रॉन होते हैं तीसरे कक्ष में। तीसरी कक्षा की बात की जा रही है। ये लास्ट ईयर के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था कि तांबे के परमाणु में तीसरे कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ऑप्शन सी इसका सी सही आंसर है, option C 18 electrons in third orbit. What is the unit of capacitance, यानी कि कैपेसिटेंस की इकाई क्या है? संधारिता। ऑप्शन ए देखा है mho, option B henry, option C farad और ऑप्शन डी है कुलाम। तो इसका राइट आंसर है फेराड, जो कैपेसिटेंस की इकाई होती है, यूनिट होती है, इसे एफ से दर्शाया जाता है। फेराड है कैपेसिटेंस की इकाई। What is the output voltage of lithium cell, तो लिथियम सेल का आउटपुट वोल्टेज यानी कि निर्गत वोल्टेज कितना होता है? 1.2, 1.5, 1.8 वोल्ट और 2.5 वोल्ट। तो 2.5 वोल्ट लिथियम सेल का ये होता है वोल्टेज होता है, आउटपुट वोल्टेज। सभी सेल्स का आउटपुट वोल्टेज कितना होता है उस पर एक Short Video पहले से अपलोड है, यदि आपने नहीं देखा है तो Short Video नाम से playlist बनी है, उसको जाकर ज़रूर देख लीजिए। उस playlist में आपको Electrician Theory के इम्पोर्टेंट 50 के आसपास क्वेश्चंस मिल जाएंगे, तो आप उस playlist को भी ज़रूर देखें। How the capacity of batteries is satisfied, battery की क्षमता कैसे बताई जाती है? तो बैटरी की क्षमता बताई जाती है ए एच में, यानी कि एम्पियर आवर में। ऑप्शन डी सही आंसर है, एम्पियर आवर बैटरी की क्षमता बताई जाती है A H. What is the expansion of E C C, यानी कि ई सी सी का विस्तार क्या है? तो ई सी सी का विस्तार होता है earth continuity conductor. Option B सही आंसर है, अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर। इस प्रकार से M C B, M C B का भी पूछा जा सकता है, एम सी सी बी का भी पूछा जा सकता है। तो आप पहले से एक Short Video अपलोड है उस पर फुल फॉर्म के टॉपिक पे, उसमें 10 या पंद्रह, 10 से 15 आपको फुल फॉर्म मिल जाएगी उस Short Video में। तो आप Short Video की playlist को ज़रूर चेक कर लीजिए एक बार, एग्जाम में जाने से पहले एक बार ज़रूर उस playlist को देखना।
What is the name of PPE? तो ये जो आपको चित्र दे रखा है यानी कि डायग्राम दे रखा है, उसमें जो पीपीई है उसका नाम क्या है ये पूछा है। तो पीपीई की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण यानी कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट इसकी फुल फॉर्म होती है। ये जो आपको दे रखा है ये हैंड स्क्रीन दे रखी है, ऑप्शन डी सही आंसर है हैंड स्क्रीन। नेक्स्ट क्वेश्चन में है, विद्युत उपकरण में लगी अग्नि हेतु कौन सा अग्निशामक प्रयोग किया जाता है? तो यदि आपके विद्युत उपकरणों में आग लग गई है या फिर अग्नि फायर लगी है तो किस प्रकार के फायर एक्सटिंग्विशर का यूज करेंगे? ऑप्शन ए है हेलोन टाइप, ऑप्शन बी है फोम टाइप, सी है गैस कार्टिज टाइप या फिर स्टोर्ड प्रेशर टाइप, संग्रहित दबाव प्रकार का। तो किस प्रकार के आप फायर एक्सटिंग्विशर का यूज करेंगे? तो हेलोन टाइप के फायर एक्सटिंग्विशर का यूज किया जाता है यदि अग्नि विद्युत संबंधी उपकरणों में आग लगी है तो। आग बुझाने में स्टार्विंग क्या है? आग बुझाने में स्टार्विंग क्या है? आग में ईंधन जोड़ना, आग को ठंडा करने के लिए पानी का प्रयोग, आग से ईंधन तत्व निकालना या फिर आग में ऑक्सीकरण की आपूर्ति को रोकना। तो अग्नि से अग्नि से इंजन अग्नि से ईंधन तत्वों को अलग करना कहलाता है स्टार्विंग। और अब आपको पता चल गया होगा कि अग्नि को यानी कि आग को कंट्रोल करने के लिए, अग्नि के शमन के लिए तीन विधियां यूज की जाती हैं। पहली होती है कूलिंग, दूसरी होती है स्मूथनिंग और तीसरी होती है स्टार्विंग। तो तीन विधियों का यूज किया जाता है अग्नि को, अग्नि के शमन में। कूलिंग में होता है जल का प्रयोग करके अग्नि पे कंट्रोल करना, स्मूथनिंग में होता है स्मूथनिंग में होता है आप ऑक्सीजन की सप्लाई काट दीजिए, और स्टार्विंग में होता है ईंधन तत्वों को अलग कर दीजिए। तो आपको पता है कि अग्नि लगती है तो उसके तीन घटक आवश्यक होते हैं। पहला होता है ऑक्सीजन, दूसरा होता है ईंधन और तीसरा होता है वो है ऑक्सीजन, ईंधन और तीसरा है टेम्परेचर या तापमान या फिर उष्मा। तो उष्मा को आप कंट्रोल करेंगे तो उसके लिए आप कूलिंग की आवश्यकता होगी, यानी कि पानी डाल के आप कंट्रोल कर लेंगे। O2 यानी कि ऑक्सीजन की सप्लाई काट लीजिए आप, ये होगी स्मूथनिंग। और स्टार्विंग होगी आप ईंधन को अलग कर दीजिए तीनों विधियों से, या फिर तीनों में से एक भी को आप हटा दीजिए अवयव को, आपकी अग्नि कंट्रोल हो जाएगी।
निम्न में से अग्नि रोधक को उपयोग करने का सही क्रम क्या है? यानी कि फायर एक्सटिंग्विशर है उसको आपको यूज करना है, तो इसके लिए कौन सा क्रम सही है, पहले आप क्या करेंगे? तो ऑप्शन ए सही है, पहले पुल, एम, स्क्वेज और स्वीप, यानी कि खींचना, निशाना लगाना, दबाना और घुमाना। तो इसके लिए एक शॉर्ट फॉर्म है पास। पुल, एम, स्क्वेज और स्वीप, आप याद कर लीजिए, स्वीप लास्ट में आएगा, P A double S pass. तो पुल, एम, स्क्वीज और स्वीप, दो एस है, इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि स्वीप जिसमें लास्ट हो वही आपका सही आंसर है। अग्नि का शमन क्या है, यानी कि अग्नि का शमन किसे कहते हैं? अग्नि का शमन है इन अग्नि में ईंधन मिलाना, अग्नि से ईंधन अलग करना, जल का प्रयोग करके टेम्परेचर कम करना, या फिर ऑक्सीजन की सप्लाई काटना। तो ऑप्शन डी सही आंसर है, ऑक्सीजन की सप्लाई काटना, ये अग्नि का शमन होता है, यानी कि अग्नि को बुझाना होता है। यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कर दीजिए, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको पहला मॉडल पेपर मिला है। जब तक आपके CBT Exam नहीं होंगे आपको employability skills, theory and workshop calculation and science के मॉडल पेपर लगातार प्रोवाइड किए जाएंगे। और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ आपको Pdf मिल जाता है।